Hello friends, मैं assistant professor Santosh Napte, department of microbiology, Sambhajirao Kendriya Mahavidyalaya Jalkot, मेरे इस microbiology by Santosh Napte YouTube channel पे आप सभी का स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आप सभी को पता है कि इंडिया में सेकेंड वेव covid-19 pandemic की चल रही है और बहुत सारे केसेस वहाँ पे अभी कंट्रोल में है, लेकिन फिर भी बहुत सारे केसेस डेली यहाँ पे इंक्रीज हो रहे हैं। और दूसरी बात ये है कि इस covid-19 के साथ जो इंडिया के, हमारे भारत देश के अलग अलग राज्यों में जो दूसरा डिसीज़ यहाँ पे आ रहा है वो है mucormycosis, और जिसे black fungal infection भी कहा जाता है। और स्टडी ऐसी कह रही है कि ये जो black fungal infection है, जो mucormycosis है, ये ज़्यादा से ज़्यादा जो पेशेंट covid-19 से रिकवर हुई है या जो ट्रीटमेंट ले रहे हैं उनमें ये ज़्यादा से ज़्यादा ऑब्जर्व किया जा रहा है black fungal infection और this mucormycosis. तो आज के इस वीडियो में मैं आपको इस mucormycosis के बारे में और this black fungal infection के बारे में मैं इंफॉर्मेशन बताने वाला हूँ। आप भी इस वीडियो को देखिए और आपके जो रिलेटिव्स है, जो फ्रेंड्स है, उनसे भी ये वीडियो शेयर कीजिए ताकि उनको भी इस mucormycosis के बारे में इंफॉर्मेशन मिले और they can prevent this infection occurring to their in many persons. And दूसरी ये बात, अगर आपने इस YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कीजिए ताकि भविष्य में जो भी वीडियोस मैं यहाँ पे अपलोड करूँगा उसके नोटिफिकेशंस आपको मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम इस mucormycosis के बारे में या black fungal infection के बारे में अलग अलग पॉइंट हम यहाँ पे देखने वाले हैं, जैसे कि ये mucormycosis और black fungal infection क्या है, उसके बाद ऐसा क्यों हो रहा है कि covid-19 पेशेंट जो covid-19 से रिकवर हुई है या फिर ट्रीटमेंट ले रहे हैं उनमें ये डिसीज़ क्यों ज़्यादा ऑब्जर्व किया जा रहा है, क्या covid-19 और mucormycosis का कोई रिलेशन है यहाँ पे, है तो कैसे है। उसके बाद हम देखेंगे mucormycosis के Symptoms, then उसके बाद देखेंगे Risk and Prevention, मतलब कौन से कौन से लोगों में mucormycosis होने की ज़्यादा रिस्क है और उसे कैसे प्रिवेंट किया जा सकता है।
उसके बाद हम देखेंगे where this mucormycosis comes from, और ये जो black fungal infection है ये कैसे पर्सन में होता है तो वो हम देखेंगे। उसके बाद देखेंगे डायग्नोसिस एंड टेस्टिंग, इस mucormycosis का डायग्नोसिस कैसे किया जाता है और टेस्टिंग कैसे किया जाता है, एंड लास्ट में हम देखेंगे इसका ट्रीटमेंट कैसे किया जाता है। तो फ्रेंड्स, आप सभी अभी टीवी पे न्यूज़पेपर में देख रहे हैं कि ऐसे बहुत सारे न्यूज़ वहाँ पे अभी आ रहे हैं, क्योंकि इंडिया में और कुछ स्टेट में mucormycosis के पेशेंट भी यहाँ पे बढ़ रहे हैं। तो ये ऐसे बहुत सारे न्यूज़ आप टीवी पे पेपर में देख रहे हैं, जैसे कि यहाँ पे कोरोना से ठीक होने के बाद mucormycosis से 8 लोगों की मौत, या फिर ये इंडियन एक्सप्रेस में है mucormycosis threat in Maharashtra, 2 Covid patients die of fungal infection in Thane and 6 hospitalised. उसके बाद एक और न्यूज़ है महाराष्ट्र में है over 2000 cases of black fungus. उसके बाद ये गुजरात की न्यूज़ है over 100 black fungus cases, government announces separate wards for patient. मतलब ये ऐसे बहुत सारे अभी स्टेट में ये mucormycosis के और black fungal infection के केसेस बढ़ रहे हैं। एंड ये जो केसेस बढ़ रहे हैं ये सभी ज़्यादा से ज़्यादा कोविड-19 रिकवर्ड पेशेंट है या जो फिर ट्रीटमेंट कोविड-19 की ले रहे हैं। तो इसमें हम देखेंगे पूरा। और ये कुछ एक स्लाइड यहाँ पे मैंने लाई है, infection found generally in diabetics, और कुछ लोग diabatic नहीं है फिर भी आफ्टर कोविड-19 ट्रीटमेंट उनकी शुगर लेवल वहाँ पे बढ़ रही है और उनकी रेजिस्टेंस पावर वहाँ पे कम हो रही है, तो इन लोगों में भी ये mucormycosis का खतरा वहाँ पे बढ़ रहा है। तो ये mucormycosis एक सीरियस टाइप फंगल इन्फेक्शन है। जनरली जिन लोगों की रेजिस्टेंस पावर या रोग प्रतिकारक शक्ति कम हुई है, चाहे वो अलग अलग डिसीज की वजह से हो और चाहे वो क्रोनिक हेल्थ कंडीशन की वजह से हो, तो इनमें ये ज़्यादा चांसेस है mucormycosis के। एंड ये जो डिसीज होता है ये एक म्यूकर माइसिट मोल्ड्स की वजह से होता है, जो एक ग्रुप है। And these organisms they naturally present in the environment. ये जो म्यूकर माइसिट मोल्ड्स है और फंगस है ये नेचुरली एनवायरनमेंट में प्रेजेंट है। And those peoples who are immunocompromise, मतलब जो लोग ऐसे हैं जिनकी और जो इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज है या फिर जिनकी रोग प्रतिकारक शक्ति कुछ रीजन से कम हुई है, तो ये जो लोग हैं ऐसे ये हायर रिस्क पे है। उसके बाद and generally those diabetic patients who are recovered from COVID-19, जो diabatic पेशेंट है covid 19 से रिकवर हुए हैं, उनमें भी ये mucormycosis का खतरा वहाँ पे ज़्यादा है। And onset of this disease it is usually seen 2 to 3 weeks after the COVID treatment. COVID-19 की ट्रीटमेंट के 2 या 3 हफ्ते के बाद ये डिसीज, ये mucormycosis और black fungal infection उन लोगों में वहाँ पे ऑब्जर्व किया जा रहा है। सो that patients covid 19 में क्या होता है कि ये जो ट्रीटमेंट covid 19 पेशेंट को दी जाती है उनमें sterioids यूज किए जाते हैं for the treatment of this COVID-19, और ऐसे कुछ लोग हैं जिनमें co-morbidities है, तो ये covid 19 पेशेंट जिनमें sterioids वहाँ पे यूज़ किए जा रहे हैं और इनमें कुछ ना कुछ co-morbidities है, मतलब बाकी के कुछ डिसीज वहाँ पे है उन लोगों में, तो ऐसे लोगों को ये mucormycosis और black fungal infection का ज़्यादा खतरा है। उसके बाद ये black fungal infection which is called as mucormycosis and that causative agent it is a black fungus or that infection it is a black fungal infection and it is now detected in some COVID-19 patients in Delhi, Maharashtra as well as Gujarat. And अगर ये डिसीज इनिशियल स्टेजेस में ट्रीटमेंट इसकी अगर नहीं की गई है तो that disease will kill that patient. So there is a and ये भी वहाँ पे ऑब्जर्व किया गया है कि जो पेशेंट में, जो covid 19 के पेशेंट में यहाँ पे ये mucormycosis आ रहा है, हो रहा है, तो उनमें अपर जॉज एंड आईज का वहाँ पे लॉस हो रहा है। So it is caused by the group known as mucormycetes which are naturally present in environment and that people who reduce their ability to fight environmental pathogens, so they are more vulnerable to this black fungal infection. मतलब डॉक्टर का कहना है कि जिन लोगों में ये पैथोजेंस से लड़ने की शक्ति या जिसे हम रोग प्रतिकारक शक्ति कहते हैं, तो वो अगर कम हो गई है तो ऐसे लोगों में ये black fungal infection का खतरा वहाँ पे ज़्यादा है। So that individuals get affected after they inhale that fungal spores from the air, क्योंकि ये जो ब्लैक फंगल स्पोर्स है ये एयर में प्रेजेंट रहते हैं और जब लोग इस एयर को जिसमें ये ब्लैक फंगल स्पोर्स है इनहेल करते हैं तो उनके लंग्स में एंड साइनसेस में इन्फेक्शन वहाँ पे होता है। और इनके Symptoms जो है वो है pain and redness around the eyes और नोज, उसके बाद फीवर है, हेडेक है, कफिंग, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ, मतलब वहाँ पे श्वास लेने में भी उनको तकलीफ होती है, then bloody vomiting and altered और चेंज्ड मेंटल बिहेवियर और स्टेटस।
तो ये अलग अलग Symptoms है उसके, यहाँ पे भी Symptoms है, that is pain under the eyes, then one sided facial swelling, headache, fever, nasal और sinus congestion, then black lesions on nasal bridge and loss of that is partial vision loss. तो ये Symptoms है। एंड ये जो डिसीज है black fungal infection और mucormycosis, इसका ट्रीटमेंट किया जाता है by using anti fungal agent. Anti fungal agent करके, ये एजेंट यूज करके इस डिसीज का, इस mucormycosis का ट्रीटमेंट यहाँ पे किया जाता है। तो फ्रेंड्स हम देखेंगे अभी स्टार्टिंग, तो ये mucormycosis क्या है और ये black fungal infection क्या है। जैसे मैंने पहले बताया कि इस डिसीज को पहले जाइगोमाइकोसिस कहा जाता था, अभी इसे mucormycosis कहते हैं। एंड एक रेयर फंगल इन्फेक्शन है जो कि एक मोल्ड के ग्रुप से हो जाता है जिसे कहते हैं म्यूकरमाइसेट्स। और जब पीपल्स में या लोगों में हेल्थ प्रॉब्लम से या फिर कोई मेडिसिन वो ले रहे हैं जिसकी वजह से उनकी बॉडी की जो एबिलिटी है, जिसकी सहायता से वो अलग अलग पैथोजन से, अलग अलग सूक्ष्म जीव से फाइट कर सकते हैं, अगर ये एबिलिटी मतलब इनकी रोग प्रतिकारक शक्ति अगर कम हो गई है, चाहे वो हेल्थ प्रॉब्लम्स की वजह से हो, चाहे वो कुछ मेडिसिन लेने की वजह से हो, तो ऐसे लोगों में ये फंगल इन्फेक्शन वहाँ पे होता है। एंड जो ऑर्गन्स यहाँ पे अफेक्ट होते हैं इस black fungal infection में, वो नोज के साइनसेस, उसके बाद लंग्स है, because that nose और साइनसेस और lungs after inhaling that fungal spores from the air, they causes the life threatening disease that is mucormycosis. And जो पर्सन्स ऐसे जो diabatic है और immunocompromized है, मतलब जिनकी रोग प्रतिकारक शक्ति वहाँ पे कम हुई है, चाहे वो कैंसर की वजह से हो और चाहे वो एड्स की वजह से हो, तो ऐसे लोगों में ये black fungal infection का खतरा ज़्यादा है, चांसेस ज़्यादा है। और इसके अलावा मतलब नोज और लंग्स के अलावा this mucormycosis can occur on the skin if there is a cut, if there is a burn और other type of skin injury, मतलब स्किन पे भी ये होता है। Then ये एक स्टोरी यहाँ पे मैंने ली है, न्यूज़पेपर से ली है कि एक doctor, that is doctor Akshay Nair, he was waiting in operator room for operation of a 25-year-old woman who had recovered from the COVID-19 disease. COVID-19 से ये एक जो महिला है ये इसका ट्रीटमेंट हुआ है, रिकवर हुई है। एंड ऑपरेशन थिएटर में अभी डॉक्टर इसका मतलब सर्जरी कर रहे हैं, सैंपल ले रहे हैं, क्योंकि that lady he was suffering from this mucormycosis और black fungal infection, जिसने ट्रीटमेंट ली है covid 19 की, रिकवर भी हुई है। लेकिन जैसे मैंने पहले बताया कि जो पेशेंट covid 19 से रिकवर हुए है उनमें mucormycosis का खतरा ज़्यादा है, black fungal infection का खतरा ज़्यादा है। अभी ऐसा क्यों है?
covid 19 से जो पेशेंट रिकवर हुए हैं उनमें mucormycosis या black fungal infection का खतरा ज़्यादा है। क्यों? क्योंकि जो covid 19 पेशेंट के ट्रीटमेंट के लिए जो sterioids वहाँ पे यूज़ किए जाते हैं, जो लंग्स का जो इन्फ्लामेशन है वो कम करते हैं, क्योंकि covid 19 हमें मालूम है कि ये लंग्स इन्फेक्शन है। सो जो इन्फ्लामेशन लंग्स का है उसे कम करने के लिए covid 19 पेशेंट के ट्रीटमेंट के लिए यहाँ पे sterioids यूज किए जाते हैं। And these steroids, they stop the damage, some of the damage that can occur due to this COVID-19, but they also reduces the immunity. sterioids lungs का इन्फ्लामेशन तो कम करती है, लेकिन उसी के साथ जो पेशेंट की जो इम्यूनिटी है उसको भी रिड्यूस कर रहे हैं, जो रोग प्रतिकारक शक्ति है उसे कम कर रहे हैं, and they are increasing the blood sugar levels in diabetic as well as non diabetic COVID-19 patient. तो ये एक स्टेरॉइड का मतलब एक साइड में sterioids लंग्स का जो इन्फ्लामेशन है जो covid 19 की वजह से हुआ है उसे कम कर रहे हैं, और दूसरा जो इफेक्ट है जिसे हम साइड इफेक्ट कह सकते हैं कि जो पेशेंट की इम्यून सिस्टम रोग प्रतिकारक शक्ति को कम कर रहे हैं sterioids, और उसके बाद जो शुगर लेवल है, ब्लड शुगर लेवल उस पेशेंट की, चाहे वो डायबिटिक हो चाहे वो नॉन डायबिटिक हो, तो उससे भी वहाँ पे ये शुगर लेवल बढ़ रही है because of this steroids. And so there is a thought that this drop in immunity, तो ये मतलब रिपोर्ट किया गया है कि ये जो रोग प्रतिकारक शक्ति पेशेंट की कम हो रही है, सो this decrease और drop in immunity it is triggering this cases of mucormycosis. तो ये इम्यूनिटी कम होने की वजह से covid 19 पेशेंट्स में mucormycosis के चांसेस वहां पे बढ़ रहे हैं, खतरा वहां पे बढ़ रहा है। अभी Symptoms कौन से कौन से mucormycosis के? तो symptoms of this mucormycosis they depend on where in the body that fungus is grown, क्योंकि बॉडी में अलग अलग जगह पे ये ब्लैक फंगस ग्रो होता है और ये black fungal infection वहाँ पे होता है, तो कौन से ऑर्गन में, कौन से साइड में, बॉडी के कौन से पार्ट्स में ये इन्फेक्शन वहाँ पे हुआ है, इस पे ये पूरे Symptoms डिपेंड है। जैसे कि symptoms of rhinocerebral that is of nose, sinus में और ब्रेन में अगर इन्फेक्शन हुआ है तो इस mucormycosis के Symptoms वहाँ पे अलग अलग रहते हैं। जैसे कि वन साइडेड फेशियल स्वेलिंग, अगर Symptoms, ये जो Symptoms है राइनोसेरेब्रल mucormycosis, और जब अगर इन्फेक्शन साइनस और ब्रेन में हुआ है तो Symptoms वहाँ पे कौन से होते हैं, वन साइडेड फेशियल स्वेलिंग, उसके बाद हेडेक, नेजल और sinus congestion, then black lesions on the nasal bridge और upper inside of mouth that quickly become more severe, उसके बाद फीवर। तो ये Symptoms है अगर इन्फेक्शन साइनस एंड ब्रेन में हुआ है तो। इसीलिए तो ये आपको ख्याल में रखना है कि अगर कोई सिम्टम्स ऐसे दिख रहे हैं covid 19 पेशेंट रिकवर हुए उनमें, तो immediately you have to contact with doctors. Then अगर लंग्स में इन्फेक्शन हुआ है, जिसे हम पल्मोनरी mucormycosis कहते हैं, तो वहां पे सिम्टम्स रहते हैं fever, cough, then chest pain and shortness of breath. तो ये जो इन्फेक्शन है ये है पल्मोनरी mucormycosis के, मतलब अगर black fungal infection lungs में हुआ है तो ये सिम्टम्स वहां पे आते हैं। उसके बाद है स्किन और क्यूटेनियस mucormycosis, क्योंकि स्किन में अगर बर्न है, कोई इंजुरीज है, सर्जरी हुई है, तो वहां पे अगर इन्फेक्शन हुआ है mucormycosis का, तो स्किन के उसे क्यूटेनियस mucormycosis कहते हैं और उसके सिम्टम्स अलग अलग है, जैसे कि वहाँ पे ब्लिस्टर्स और अल्सर्स आते हैं और that infected area it turn black, मतलब जिस स्किन के जिस एरिया में black fungal infection हुआ है तो उतना एरिया वहाँ पे ब्लैक हो जाता है। एंड अदर जो सिम्टम्स है क्यूटेनियस mucormycosis में वो है pain, then warmth, excessive redness और स्वेलिंग अराउंड the injury और वुंड। फोर्थ है symptoms of gastrointestinal mucormycosis. अभी गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल mucormycosis के सिम्टम्स है abdominal pain, nausea and vomiting and gastrointestinal bleeding. Then next है disseminated mucormycosis. So this disseminated mucormycosis ये जो आता है तो ये ऐसे लोगों में आता है जो ऑलरेडी सिक है, मतलब कोई ना कोई डिसीज से वो सफर हुए है या फिर कोई अदर मेडिकल कंडीशंस उसमें है, डिसीज है, हेल्थ प्रॉब्लम्स है। So it is very difficult to know which symptoms are related to that mucormycosis in that disseminated mucormycosis type. And that patients with this disseminated infection in the brain, they develop mental changes in the mental behavior, okay, or sometimes it leads to the coma. तो ये symptoms हो गए। ये एक डायग्राम है जिसमें mucormycosis के symptoms यहाँ पे मैंने दिखाए हैं, जैसे कि pain and redness around the eyes and nose, fever है, हेडेक है, then shortness of breath है, सोर थ्रोट है, डायरिया है, then discolouration of fingers and toes. तो ये अलग अलग सिम्टम्स है mucormycosis के और जिसे हम black fungal infection भी कहते हैं। Then है Risk and Prevention. अभी कौन से कौन से लोगों में रिस्क है या फिर ज़्यादा चांसेस है कि वह उन लोगों में mucormycosis या black fungal infection हो सकता है, और तो इसीलिए अगर ये मालूम हुआ कि चलो ऐसे लोगों में mucormycosis का खतरा ज़्यादा है तो जो लोग या फिर उनकी केयर कर सकते हैं या फिर ये इंफॉर्मेशन वहाँ पे शेयर कर सकते हैं। तो ये तो ऑलरेडी मैंने बताया कि mucormycosis it is a rare and it is more common among people who have health problems. ये mucormycosis ऐसे लोगों में कॉमन है जिनको कुछ हेल्थ प्रॉब्लम्स है या फिर वो कुछ दवाएं ले रहे हैं, मेडिसिन ले रहे हैं, जिसकी वजह से उनकी जो बॉडी की एबिलिटी है पैथोजन से फाइट करने की, अलग अलग रोगों से फाइट करने की, तो वो कम हो जाती है। So that person they are more susceptible to that mucormycosis और black fungal infection. जैसे कि यहाँ पे डायबिटीज है, मतलब diabatic पेशेंट है, those patient specially with diabetic ketoacidosis, ये मोर ससेप्टेबल है, ज़्यादा ससेप्टेबल है। कैंसर के पेशेंट है, इनमें भी ये ज़्यादा पॉसिबिलिटी है mucormycosis होने की। या फिर ऐसे लोग जिन्होंने ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन किया है या फिर स्टेम सेल ट्रांसप्लांटेशन उन लोगों में हुआ है, तो उन लोगों में भी ये रिस्क है mucormycosis की। या फिर न्यूट्रोपेनिया जिनमें है, मतलब low number of white blood cells, अगर कुछ रीजन की वजह से उनका WBC count कम हो गया है, जिसे हम न्यूट्रोपेनिया कहते हैं, तो उन लोगों में भी ये रिस्क वहाँ पे ज़्यादा है। Then ऐसे कुछ पेशेंट्स हैं जो लॉन्ग टर्म से, लॉन्गर ड्यूरेशन से कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स का यूज़ कर रहे हैं फॉर ट्रीटमेंट, तो वो लोग भी वहाँ पे मोर ससेप्टेबल हो जाते हैं for this black fungal infection. Then too much iron in the body, iron overload और जिसे कहा जाता है हीमोक्रोमेटोसिस, तो ये लोग भी रिस्क, उनमें भी रिस्क है mucormycosis की और black fungal infection की। और those patients who have that skin injury may be due to surgery, burns or wounds and prematurity or low birth weight. अगर प्रीमैच्योरिटी डिलीवरी है तो उन बच्चों में भी ये ज़्यादा खतरा है mucormycosis का। लो बर्थ वेट भी अगर है फॉर न्यू नेटल और जिसे कहा जाता है न्यू नेटल गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल mucormycosis. तो ये threats to the life, mucormycosis से क्या क्या थ्रेट्स है लाइफ को, ये डायग्राम है। जैसे कि इन्फेक्शन तो यहाँ पे सभी में होता है, ब्रेन में है, साइनसिस में है, लंग्स में है, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल mucormycosis है। और ये रीजंस है कि अगर वो पेशेंट immunocompromized है या फिर उनकी जो पैथोजन से लड़ने की जो शक्ति है, जिसे हम रोग प्रतिकारक शक्ति कहते हैं, वो कम हो गई है, या फिर वो पेशेंट HIV infection उनको हुआ है, एड्स से सफ़र हुई है, तो उनको भी ये ज़्यादा चांसेस है वहाँ पे mucormycosis होने का या black fungal infection होने का। तो ये डायग्राम है वो। Then how does someone get mucormycosis, तो अब ये कैसे होता है, mucormycosis कैसे होता है? तो immunocompromized पर्सन है, covid-19 रिकवर्ड पेशेंट है, तो ऐसे लोगों में ये जो इन्फेक्शन हो रहा है, तो ये that infection comes in that person when they come In contact with fungal spores present in the environment. तो अगर ये कोई immunocompromised COVID-19 recover patient जिसमें diabatic पेशेंट्स है और नॉन diabatic भी, अगर ये फंगल स्पोर्स के कांटेक्ट में आ गए जो एनवायरनमेंट में प्रेजेंट होते हैं तो उनमें ये mucormycosis का इन्फेक्शन वहाँ पे होता है। जैसे कि लंग्स और sinus, they forms of the infection and that can occur after someone inhales the spores present in that air. अगर उस एयर में ये फंगल स्पोर्स वहाँ पे प्रेजेंट है और ये पेशेंट उस एयर को इनहेल कर रहे हैं तो वहाँ पे इन्फेक्शन का खतरा ज़्यादा है। या फिर skin infection, so through that skin infection और through skin injuries that fungal spores enters into the skin and causes the mucormycosis. लेकिन अभी तक ये मतलब फिक्स है कि mucormycosis कंटेजियस है या नहीं। So that mucormycosis it is not contagious, but that means it can't spread between people और between people and animals. So ये कंटेजियस नहीं है, लेकिन अगर डायरेक्टली वो पर्सन फंगल स्पोर्स के कांटेक्ट में आ गए तो वहां पे इन्फेक्शन होता है। Then how can lower the risk of mucormycosis. तो अभी ये जो पेशेंट है जो covid 19 से रिकवर हुए या फिर ट्रीटमेंट ले रहे हैं या फिर जो पर्सन इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज है या फिर जिनमें ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन हुआ है, diabatic है, तो इनमें हम किस तरह से ये mucormycosis की रिस्क हम कम कर सकते हैं। तो ये है, it is difficult generally to avoid breathing in fungal spores, क्योंकि हम एयर तो हमें चाहिए, ऑक्सीजन जिसमें रहता है, तो ये बहुत डिफिकल्ट है फंगल स्पोर्स मतलब प्रिवेंट करना। चलो खाली एयर लेते हैं और फंगल स्पोर्स को हम फिल्टर कर लेंगे, that is not possible. Okay, so there is no vaccine to prevent mucormycosis. Mucormycosis को प्रिवेंट करने के लिए वैक्सीन भी नहीं है, लेकिन for people who have weakened immune system, ऐसे जो लोग हैं जिनमें रोग प्रतिकारक शक्ति या इम्यून सिस्टम वीक है, सो there are कुछ प्रिवेंटिव मेजर्स है जिसकी सहायता से ये लोग mucormycosis को प्रिवेंट कर सकते हैं या फिर रोक सकते हैं। तो क्या करना पड़ेगा इसके लिए? तो protect yourself from the environment, and it is important to note that although these actions are recommended, they haven't been proven to prevent mucormycosis. मतलब ये एक हम खबरदारी ले सकते हैं यहाँ पे, जिसकी सहायता से हम mucormycosis को प्रिवेंट कर सकते हैं, उसकी रिस्क हम कम कर सकते हैं। तो क्या है ये preventive measures? So try to avoid areas with lot of dust like construction और एक्सकैवेशन साइट्स। मतलब ऐसे कुछ एरिया को आपको अवॉइड करना है जहाँ पे डस्ट पार्टिकल्स ज़्यादा है। अगर आप उस एरिया में, जैसे कि कंस्ट्रक्शन साइट है, एक्सकेवेशन साइट्स है, आपको वहाँ जाना ही पड़ रहा है, there is no alternative, then आप वहाँ पे जाइए, लेकिन you have to wear N95 mask. Mask पहन के जाइए ताकि जो डस्ट पार्टिकल्स है उस एरिया में वो आपके नोज में नहीं जा सके और आप mucormycosis से मतलब प्रिवेंट कर सकते हैं। So then avoid direct contact with water damage buildings, क्योंकि ये मॉइस्चर वहाँ पे रहता है जहाँ पे ये फंगल स्पोर्स ज़्यादा चांसेस रहते हैं वहाँ पे ग्रो होने के। Flood water after hurricanes and natural disasters, ये सबको अवॉइड करना है। Then avoid activities that involves close contact to soil और dust, for example yard work और गार्डनिंग। मतलब ऐसे लोगों ने ये एक्टिविटीज़ को भी अवॉइड करना है जिसकी वजह से सॉइल के और डस्ट के वो क्लोज कॉन्टैक्ट में आते हैं, तो ये एक्टिविटीज़ भी उन्हें अवॉइड करना है। अगर ये पॉसिबल नहीं है तो wear shoes, long pants and long sleeved shirt when doing outdoor activities, for example gardening, yard working और विजिटिंग वुडेड एरियाज। तो ये आप कर सकते हैं कि चलो अभी अल्टरनेटिव्स है कि आप एक्टिविटीज़ अवॉइड नहीं कर सकते, लेकिन आपको अल्टरनेटिव्स यहाँ पे है कि आपको शूज़ पहनने चाहिए, लॉन्ग पैंट्स आपको पहनने चाहिए, लॉन्ग स्लीव शर्ट आपको पहनने चाहिए जब आप गार्डनिंग के एक्टिविटीज़ कर रहे हैं, यार्ड वर्किंग कर रहे हैं या फिर वुडेड एरियाज को विजिट कर रहे हैं। Then wear gloves when handling materials, for example soil, moss और manure. And to reduce the chance of this developing a skin infection, then clean skin injuries will with soap and water, and especially if they have been exposed to soil or dust. तो ये भी खबरदारी लेनी है कि स्किन इन्फेक्शन अगर आपको कुछ प्रिवेंट करना है या रिड्यूस करना है तो जो इंजरीज वहाँ पे स्किन पे हुई है उसे सोप और वाटर से वॉश कीजिए अच्छी तरह से, और अगर उस जो इंजरीज है वो सॉइल और डस्ट को एक्सपोज हुई है तो उसे भी अच्छी तरह से वॉश कीजिए। Then जो ट्रीटमेंट है यहाँ पे एंटी फंगल मेडिकेशंस या फिर ड्रग्स वहाँ पे यूज़ की जाती है, क्योंकि ये anti fungal medicines they kills that fungal और फंगस और they destroy that spores. So that is very essential to use this anti fungal medication. Next है where that mucormycosis comes from, कहाँ से आ रहा है mucormycosis ये जो या फिर इन्फेक्शन है ये कहाँ से हो रहा है। तो ये जो ग्रुप है जिसे कहा जाता है mucormycetes, so which is a group of fungi and it causes mucormycosis. तो ये फंजाई और that fungal spores they are naturally present in the environment and particularly they are present in soil और they are present in association with decaying organic matter, for example leaves, compost piles as well as animal dung. ये सभी में ये mucormycosis फंगस वहाँ पे रहता है, उनके स्पोर्स वहाँ पे रहते हैं। And they are also more common in soil than in air. Soil से ज़्यादा ये एयर में फंगल स्पोर रहते हैं and in summer and fall than in the winter और स्प्रिंग।
Then those people who come in contact with these microscopic fungal spores every day, so there is a more possibility of occurrence of these mucormycosis in such persons, and that's why so they have to take care so that people who have weakened immune system और जिनकी रोग प्रतिकारक शक्ति कम हुई है और after breathing that mucormycete spores, so there is a more chances of occurrence of infection in the lungs और in the sinuses of these peoples. अगर उन्होंने खबरदारी नहीं ली है, जैसे मैंने पहले स्लाइड में बताया, तो ऐसे लोगों में ये फंगल स्पोर इन्फेक्शन होने की शक्यता या पॉसिबिलिटी ज़्यादा है और mucormycosis का और black fungal infection का चांस वहाँ पे ज़्यादा है। Then अभी कौन से कौन से फंजा है जो mucormycosis को और black fungal infection को रिस्पॉन्सिबल है। सो ये जो अलग अलग फंजा है ये है, they belongs to the scientific order that is called as Mucorales. And जो फंगस है, common fungus which causes this mucormycosis और black fungal infection, जिसे कहा जाता है राइजोपस एंड म्यूकर स्पेसीज। दूसरे जो एग्जाम्पल है फंगस के वो है Rhizomucor, then Syncephalostemum, then Cunninghamella that is Bertholletiae, then Aphophycomyces, then Lichtheimia which is formerly called as Absidia, then Saksenaea and Rhizomucor. तो ये अलग अलग फंगल नेम्स हैं जिसकी वजह से mucormycosis होता है और black fungal infection होता है। Then diagnosis and testing for mucormycosis. अभी mucormycosis का डायग्नोसिस कैसे किया जाता है या कौन से कौन से टेस्ट वहाँ पे यूज किए जाते हैं। तो जो डॉक्टर्स है और हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स, दे पहले तो एक पेशेंट की हिस्ट्री चेक करते हैं वहाँ पे कि ये covid 19 रिकवर्ड पेशेंट है, इसमें diabatic है क्या, क्या ये नॉन diabatic है, या इसमें हिस्ट्री में पहले कभी ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन हुआ है क्या, ये सब हिस्ट्री वहाँ पे चेक की जाती है। बाद में Symptoms ऑब्जर्व किए जाते हैं, फिजिकल एग्जामिनेशन वहाँ पे कुछ किए जाते हैं और उसके बाद लेबोरेटरी टेस्ट वहाँ पे किए जाते हैं। Okay, then this health care providers, they suspect or who suspect that mucormycosis in lungs or sinuses, so that doctors or that healthcare providers, they collect the sample of fluid from the persons who have these symptoms. Then they perform tissue biopsy in which small portion of that affected tissue is analyzed in laboratory for checking of that fungal spores, or that can be done in the fungal culture. Microscope के under microscope they check whether there is a fungal spores are there or not, और there is a fungal culture will be done. And उसके बाद CT scan किया जाता है लंग्स का, साइनसेस का और अदर बॉडी पार्ट्स का। So depending on the location of the suspected infection, वो इन्फेक्शन वहाँ पे बॉडी में कहाँ पे हो रहा है इसके अकॉर्डिंगली वहाँ पे लंग्स का, साइनसेस का CT scan किया जाता है। Then treatment for mucormycosis. अभी ट्रीटमेंट क्या है, mucormycosis की ट्रीटमेंट कैसे करते हैं? तो यहाँ पे जैसे कि बताया कि mucormycosis it is a serious infection, अगर वो अनट्रीटेड रहा तो डेथ वहाँ पे हो सकती है पेशेंट की, एंड जो मॉर्टेलिटी रेट जो है mucormycosis में ये 50% है। So that patient should needs to be treated with antifungal medicine, for example amphotericin B, then posaconazole और isavuconazole, and these medicines they are given through the vein, that is amphotericin B or posaconazole or isavuconazole, or that can be given by mouth such as these posaconazole and isavuconazole. And that other medicines, for example fluconazole, then voriconazole and that is echinocandins, they do not work against this fungi which causes this black fungal infection. And often that mucormycosis requires surgery. अगर इन्फेक्शन बहुत बढ़ गया है तो वहाँ पे सर्जरी वेरी इसेंशियल है। जैसे कि कुछ हमने पढ़ा है कि आईज निकाल गए हैं कुछ पेशेंट्स के, क्योंकि अगर वो निकाले नहीं जाते तो वो इन्फेक्शन जो है black fungal infection वो ब्रेन तक स्प्रेड हो जाता है। So that's why mucormycosis requires surgery to cut away the infected tissue. So ये हमने कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन देखी है इस mucormycosis और black fungal infection के बारे में। ये जो पूरी इंफॉर्मेशन मैंने ली है ये रेफरेंस लिया है मैंने Centre for Disease Control and Prevention. And watch this video and share with your relatives, friends and colleagues. Thank you for watching. अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.